नमस्कार, मैं डॉक्टर अतुल मिश्रा। आज हम लोग भारतीय दर्शन के आस्तिक संप्रदाय सांख्य दर्शन पर बातचीत करने जा रहे हैं। हाँ, हम लोग अब बातचीत करने जा रहे हैं। आज का जो टॉपिक है सांख्य दर्शन का मोक्ष। जैसा कि शुरू के कुछ चर्चा हुई थी कि भारतीय दार्शनिक संप्रदायों में जो भी चिंतन विकसित हो रहा है, सबका एकमात्र लक्ष्य क्या है? दुख से मुक्ति कैसे पाई जाए। तो जो भी दार्शनिक संप्रदाय है, अगर वो तत्व की चर्चा कर रहे हैं, ज्ञान की चर्चा कर रहे हैं, तो उनका जो अंतिम लक्ष्य है कि कैसे हम दुखों से मुक्ति पा सकते हैं। ऐसे कैसे हो सकता है कि हम दुख से पूरी तरह से मुक्त हो जाएं। और इसी दुख के दुख से मुक्ति के प्रयास में हमारे सामने दार्शनिक संप्रदाय आते हैं, उनका चिंतन आता है। इसलिए तत्व की व्याख्या करने का उद्देश्य ही क्या था कि हम कैसे दुखों से मुक्ति पा जाएं। इसी संदर्भ में आइए देखते हैं सांख्य का मोक्ष का सिद्धांत। सांख्य अपनी तत्व मीमांसा में दो तत्व स्वीकार करते हैं, एक प्रकृति और पुरुष। प्रकृति और पुरुष, ये जो दो तत्व हैं, यह तत्व आपस में मिलकर सृष्टि का विकास करते हैं और इस सृष्टि के विकास की प्रक्रिया का जो लक्ष्य है वह पुरुषस्य मोक्षार्थम है। पुरुष को मोक्ष दिलाना है। पुरुष मतलब आत्मा कैसे मुक्त हो सकती है और अनेक तरह के दुखों से, उसी की चर्चा यहाँ पर की जाती है। तो जो भी विकासवाद, उसका लक्ष्य क्या हो गया? पुरुष की मुक्ति। अब इसी सिद्धांत को आगे बढ़ाते हुए अब देखिए उनकी जो दार्शनिक व्याख्या है विकासवाद की, उसमें कहते हैं प्रकृति और पुरुष दोनों अलग अलग तत्व हैं, दोनों आपस के संयोग से महत नामक तत्व का आविर्भाव होता है, आविर्भाव होता है। और जो महत तत्व है, बुद्धि है, इससे पुरुष अपना इसको इसमें वास्तविक स्वरूप समझने लगता है। महत तत्व बुद्धि के विकास के साथ जो प्रकृति के से जुड़ने की वजह से पुरुष जो है वो अपने को शरीर से युक्त कर लेता है और कर्ता समझने लगता है। जैसे कि उनका अपना उदाहरण है कि जिस तरह एक लोहे के गोला अग्नि से जल रहा है, तो अग्नि से जलता हुआ लोहा जो है वो अपने को अग्नि समझ में लेता है, अग्नि जैसा समझ में आता है। उसी तरह पुरुष इस चेतन तत्व से अलग होते हुए भी वो स्वयं को समझ लेता है, स्वयं को वो प्रकृति से जोड़ लेता है। यही दुख का कारण है। और हम संसार के अलग-अलग दुखों में उन्होंने तीन तरह के दुखों को माना है। भाई त्रिविध दुख, तीन तरह के दुख हैं। उस त्रिविध दुख आ, पहला माना जाता है, उन्होंने उसकी परिभाषा बहुत अच्छी दी है कि पहले आध्यात्मिक, अधिभौतिक, अधिदैविक। आध्यात्मिक का मतलब होता है जो अपने में दुख हो, अर्थात आपको जो भूख प्यास और आपको जो बुखार उखार आता है, इससे दुनिया व्यक्त, व्यक्त दुखित होता है। फिर अधिभौतिक मतलब सामने किसी का तीर लग गया, किसी का पत्थर लग गया, उससे आप जो दुखी हो जाते हो। और तीसरा आधिदैविक, भूत प्रेत दैवी कृपा, तो तीन तरह के दुख आते हैं। आप देखेंगे SANKHY दर्शनों का, SANKHY दर्शन की विशेष खास बात है कि SANKHY दर्शन ने, ने बहुत विस्तार के साथ इन तीन दुखों का वर्णन किया और तीन दुखों में समस्त दुख समाहित है। या तो भाई आपको सुख दुख भूख प्यास लगती है, आप बीमार पड़ते हैं, पहला त्रिविध पहला दुख। दूसरा दुख बाह्य वजह से आप चले जा रहे हैं, कोई उधर से आके किसी ने टक्कर मार दिया, आपकी गलती नहीं थी, दुख हो रहा है। ठीक कांटा चुभ गया, आपको दुख हो रहा है। और कभी-कभी SANKHY दर्शन दैवी कृपा, जिसमें आपका कोई रोल ही नहीं है, भूत प्रेत से जैसे या ईश्वरीय कृपा भाग, इन सब में आ जा रहा है। अब ये तीन दिनों से मुक्ति में कैसे मिलेगी? SANKHY दर्शन कहता है कि भाई हमें मुक्ति ज्ञान से मिले। किस ज्ञान से? देखिए शुरू इनकी जो तत्व मीमांसा स्वीकार करती है कि पुरुष प्रकृति से अलग है, पुरुष जो है वह प्रकृति से अलग है, साथ में वह चेतन स्वरूप है, उसका सुख दुख से कोई लेना देना नहीं है, उसका गुणों से कोई संबंध नहीं है। अगर उसे इस बात का ज्ञान हो जाता है तो वह मुक्त हो जाता है। तो ज्ञान से मुक्ति का मतलब ये नहीं है कि आपको कुछ अलग से कोई नई चीज़ मिल गई, आपको बस पुरुष को इस बात का एहसास हो जाए, आत्मा को इस बात का एहसास हो जाए कि वह प्रकृति से अलग है। जिस समय ये ज्ञान हो जाता है उससे मुक्त हो जाती है। यहाँ बता दें जानकारी के लिए कि पांच तत्वों का उल्लेख, सॉरी तीन तरह के ज्ञान सिद्धांत हैं, वो मुक्ति के तीन मार्ग माने गए हैं भारतीय परंपरा में। एक भक्ति मार्ग, दूसरा कर्म मार्ग, एक ज्ञान मार्ग। भक्ति मार्ग कहता है कि ईश्वर की भक्ति करने से आपको मुक्ति मिलती है। कर्म जो मार्ग है वो कहता है जितना कर्म कर सकते हो उतना कर्म करने से मुक्ति मिलती है। और ज्ञान मार्ग ये कहता है कि मुक्ति ना भक्ति से होगी ना कर्म से होगी, बल्कि ज्ञान से होगी। जब हम लोग अद्वैत वेदांत पढ़ते हैं शंकराचार्य का, वो भी कहते हैं कि मुक्ति जो है वो ज्ञान से होती है। जिस समय साधक को इस बात का ज्ञान हो जाता है मैं आत्म तत्व हूँ, मैं आत्मा हूँ, शरीर से अलग हूँ, उस समय वो मुक्ति हो जाता है। अहम ब्रह्मास्मि, मैं ही ब्रह्म हूँ, ये एहसास मुक्ति दिलाता है। इसी से मिलती जुलती बात यहाँ पर SANKHY दर्शन कह रहे हैं कि सांख्य ये कह रहे हैं मुक्ति ज्ञान से मिलती है, ज्ञान से ही आप मुक्त होते हैं। अब इस ज्ञान से मुक्ति का अर्थ क्या है कि इसका लक्ष्य मतलब है ये दो तरह के मुक्ति को मान रहे हैं। एक होता है भारतीय परंपरा में माना जाता है कि मुक्ति की दो तरह है, एक मुक्ति होती है विधेय मुक्ति, एक होती है जीवन मुक्ति। आप इस जीवन में रहते हुए भी मुक्त हो जाते हैं। जिस क्षण आपको ज्ञान हुआ कि आप इस शरीर से अलग हैं, आप आत्म तत्व हैं, शरीर से अलग हैं, अब आप मुक्त हो गए। लेकिन कर्म नियम की वजह से शरीर बना हुआ है, तो इस जीवन में रहते हुए भी जब मोक्ष प्राप्त करने की अवधारणा जीवन मुक्त कहलाती है और SANKHY दर्शन जीवन मुक्त अवधारणा को स्वीकार करता है। तो जीवन मुक्त अवधारणा ज्ञान से मुक्ति की बात होती है, तो ज्ञान से आप मुक्त हो जा रहे हैं, आपका जीवन बना हुआ है। इसका एक उदाहरण मिलता है, जिस तरह की कुम्हार एक चाक को चलाते चलाते जो है वो छोड़ देता है, घुमाकर उसके चाक चलता रहता है, उसी तरह ज्ञान होने कर्म फल की वजह से शरीर चलता रहता है। और विधेय मुक्ति जब शरीर का अंत होता है तो आत्मा पूरी तरह से मुक्त हो जाती है। अब एक और समस्या पैदा होती है, जब आत्मा भाई सत्व तम रज ये तीनों गुण जो है वो गुण किसके हैं? वो सत्व गुण जो है, वो आनंद गुण जो है वो प्रकृति का है, और आत्मा क्या है, इस प्रकृति से अलग है। इसलिए मुक्त अवस्था में ना सुख होता है, ना दुख होता है, ना आलस होता है, क्योंकि आत्मा इन तीन गुणों से युक्त होती है। यहाँ पर सांख्य दार्शनिक कहते हैं अगर हम आपको कर्मों का कर्म करने से स्वर्ग मिल सकता है, लेकिन स्वर्ग भी अस्थायी है। जैसे कर्म फल खत्म होंगे आपका स्वर्ग से आप नीचे आ जाओगे, मतलब आप दोबारा <clears throat> कर्म बंधन बन जाओगे। इसका अर्थ क्या हुआ, ज्ञान से मुक्ति स्थायी मुक्ति होती है, आत्मा स्थायी रूप से मुक्त हो जाता है। इस तरह SANKHY दर्शन वह आत्मा को मुक्ति के लिए ज्ञान को आधार मान रहे हैं। यह एक समस्या ये भी आती है, वो सुख को नहीं मान रहे। वो कहते हैं अगर, अगर आनंद की अवस्था में अगर आप सुख को मानोगे, अगर आनंद की अवस्था में आप मानोगे कि आनंद की अवस्था में सुख की अनुभूति होती है, तो ये गलत है। क्यों गलत है? अतार्किक है, क्योंकि आत्मा तीनों गुणों से रहित है और सुख का संबंध सात्विक गुण से है, सत्व गुण से है, और सत्व गुण जो है वो आत्मा का ना होकर वो प्रकृति का है। इसलिए मोक्ष अवस्था में आत्मा इन तीनों गुणों से रहित होती है और ये पूरी सृष्टि प्रक्रिया पुरुषस्य मोक्षार्थम है, पुरुष को मोक्ष दिलाने के लिए प्रयुक्त होती है। तो इस तरह जो SANKHY दर्शन का जो मोक्ष सिद्धांत है उस पर आलोचना भी बहुत ज़्यादा आलोचना तो नहीं कर पाते, लेकिन एक बिंदु पर आलोचना होती है। वो आलोचना ये होती है कि SANKHY दर्शन जो व्यवहारिक सुख है और आनंद को एक मान लेते हैं, ये जो सुख जो शरीर को होने वाले इच्छा की पूर्ति से जो आनंद मिलता है उसे आनंद के बजाय वो सुख कहलाते हैं, और मोक्ष जो है वो आनंद की अवस्था है। दुख निवृत्ति हो रही है, एक तरफ वो कह रहे हैं आप दुख से मुक्त हो रहे हैं, दूसरी तरफ ये कह रहे हैं आप आनंदित नहीं हो रहे। ये विरोधाभास आलोचना का विषय बना है। और अगर किसी साधक को ये लग जाएगा कि मुक्त अवस्था में हम ना तो सुख होगा ना दुख होगा, कोई चीज़ नहीं होगी, तो ऐसे मोक्ष को कोई क्यों प्राप्त करना चाहेगा। इस तरह इनके मोक्ष के सिद्धांत में यह आपत्ति आती है। इसके बावजूद इनका जो SANKHY दर्शन का जो मोक्ष सिद्धांत है वह काफ़ी कह सकते हैं तार्किक माना जाता है, अत्यधिक तार्किक सिद्धांत है ये। SANKHY DARSHAN ने जो त्रिविध दुख की व्याख्या है वो भारतीय नहीं पाश्चात्य चिंतन में भी एक महत्वपूर्ण योगदान करती है। कोई भी मैक्सिमम जितने दुखों की आप गिनती कर सकते हैं, जितने दुखों को आप मनुष्य मानव मात्र उसको सहता है, वो इन तीन दुखों में आ जाते हैं। और मुख मोक्ष के लिए ज्ञान को आधार बनाना यह महत्वपूर्ण है। अलग अलग परिभाषा भी और पूरा विकासवाद इनका मोक्ष पे टिका रहता है। SANKHY DARSHAN बड़े रोचक ढंग से इसको अलग अलग उदाहरण के समझाते हैं। जैसे एक जगह वो कहते हैं कि जो प्रकृति बहुत लज्जावान है, शर्मीली है, उस नायिका की तरह है जो घूंघट में है, जैसे ही पुरुष उसके वास्तविक स्वरूप को देख लेता है वो मंच से चली जाती है। उसी तरह आत्मा को जिस क्षण इस बात का एहसास होता है कि मैं इस प्रकृति से अलग हूँ, प्रकृति के वास्तविक स्वरूप को जान लेता है, स्वयं को वास्तविक स्वरूप से जान लेता है, उसी समय ये मुक्त हो जाता है। और विकासवाद का लक्ष्य ही यही है कि किसी तरह पुरुष को मुक्ति दिलवा देना, आत्मा को मुक्ति दिलाना। और इसने इस तरह SANKHY DARSHAN मोक्ष की एक विस्तृत अवधारणा प्रस्तुत करके भारतीय दर्शन को समृद्ध और पुष्ट करता है। धन्यवाद।